हाँ तो मेरे प्यारे छात्र छात्राओं, welcome back to rise study. और आज जो हम बात करेंगे inte manke asthiya का जो चैप्टर पार्ट नंबर टू है, ठीक है, पार्ट नंबर टू वीडियो का, तो उस पर बात करेंगे। पार्ट वन अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो उसका लिंक जो है हम डिस्क्रिप्शन में डाले हुए हैं, आप लोग वहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। और यहाँ जो है हम बात करेंगे हड़प्पा सभ्यता, नगर योजना और इमारतें के बारे में। तो आप लोग जो है अगर वो वीडियो को नहीं देखे हैं तो पहले उसको जाके देखिए, तब इसको देखिए, ताकि ज़्यादा जो है समझ में आए। तो बाकी आगे जो हम क्लास को स्टार्ट करते हैं, तो देख लेते हैं। देखिए करा जो हड़प्पा सभ्यता, नगर योजना और इमारतें, तो उसके बारे में, यानी कि हड़प्पा सभ्यता की जो नगर योजना थी कैसी थी, वहाँ की जो इमारतें थी वो कैसी थी, तो देखते हैं। करा जो नगर योजना हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी विशेषता थी, यानी कि नगर योजना जो थी हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी विशेषता थी। कंप्लीट है, चलिए आगे देख लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता वहाँ की नगर योजना व वास्तुकला थी, यानी कि हड़प्पा सभ्यता की जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है वहाँ की नगर योजना और जो उसकी बनाने का जो कला था, बनाने का जो डिजाइन था, वो जो है सबसे ज़्यादा जो है विशेषता जो है महत्वपूर्ण विशेषता माना जाता है किसका, हड़प्पा सभ्यता का। चले आगे देख लेते हैं। आगे का लाइन है हड़प्पा सभ्यता के छह स्थानों को ही नगर माना गया है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो उसके मात्र छह स्थान को जो है, जो है छह स्थान को जो है क्या माना गया है, नगर माना गया है, एक तरह से शहर माना गया है। तो कौन कौन छह स्थान है उसको देख लेते हैं। करा हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चानहुदड़ो, लोथल, कालीबंगा, बनवाली, ये जो छह जो है यही जो है क्या हड़प्पा सभ्यता के नगर है। चलिए आगे देख लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता के दो नगर हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो वर्तमान में पाकिस्तान में है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का जो दो नगर है आपका हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, ये अभी कहाँ है, वर्तमान में पाकिस्तान में है। कंप्लीट है, चलिए आगे देख लेते हैं। हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के बीच की दूरी लगभग चार सौ तिरासी किलोमीटर है। कितना? चार सौ तिरासी किलोमीटर। किसकी किसकी दूरी? हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के बीच की दूरी। ऑब्जेक्टिव में पूछेगा जो हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के बीच की दूरी कितना है, तो चार सौ तिरासी किलोमीटर, ठीक है। और हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो जो है ये दोनों जो है जुड़वा राजधानी कहलाता है। किसका? हड़प्पा सभ्यता का। आगे हम लिखे होंगे, देख लेते हैं।
चलिए देख लेता है। आगे कह रहा है जो हड़प्पा सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो थी। कंप्लीट है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता या फिर सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी क्या थी? हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो। कंप्लीट है, तो ये बात हम पहले भी बताए थे आपको। चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग जो है ले लीजिए, और एग्जाम में तो बार बार पूछा ही जाता है यहाँ से प्रश्न, आप लोग जो है वीडियो में बने रहिए। चलिए आगे देखते हैं हम आगे हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना है, देख लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता में सड़कें और मकान बनाने से पहले उसकी पूरी योजना बना ली जाती थी। कंप्लीट है, यानी कि देखिए हड़प्पा सभ्यता में जो सड़क बनता था या फिर जो मकान बनता था ना, तो बनाने से पहले, ठीक है, यानी कि बनाने से पहले उसकी पूरा योजना बना लिया जाता था। बोले तो पूरा जो है एक तरह से डिजाइन जो है एक पेज पे जो है बना लिया जाता था, जो ऐसे ऐसे जिसको अपना लोग क्या कहते हैं, नक्शा कहते हैं। ठीक है, तो वो जो है बना लिया जाता था। उसके बाद जो है शहर हो या फिर गांव हो उसको बसाया जाता था। कंप्लीट है, चलिए आगे देख लेते हैं। करा हड़प्पा सभ्यता में मकान बनाने के लिए पक्की तथा आयताकार ईंटों का इस्तेमाल किया जाता था। यानी कि हड़प्पा सभ्यता में जो है जो घर बनाने के लिए क्या किया जाता था, पक्की तथा आयताकार ईंटों का इस्तेमाल किया जाता था। कंप्लीट है, चलिए आप लोग इसको तो समझ ही गए होंगे, इसमें समझाने वाला कोई बात है नहीं। चलिए आगे देखते हैं। करा हड़प्पा सभ्यता में नगरों को दो भागों में बांटा गया। हड़प्पा सभ्यता में जो है नगर को भी दो भाग में बांट दिया। नगर बोले तो शहर को दो भाग में बांट दिया था। अब कौन कौन सा था से देखिए जी, एक भाग को ऊंचाई पर बनाया गया, यानी कि एक जो भाग था उसको ऊंचाई पे बनाया तथा जिसका नाम दुर्ग था, यानी कि जो भाग को ऊंचाई पे बनाया ना उसका नाम क्या रखा, दुर्ग। तथा निचला भाग जो बनाया उसका नाम रखा निचला शहर। क्या था, निचला शहर नाम था। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे कह रहा है दुर्ग छोटा शहर होता था। दुर्ग क्या होता था, छोटा शहर होता था। वहीं निचला शहर बड़ा होता था। जो निचला शहर होता था वो बड़ा होता था और दुर्ग जो है छोटा शहर होता था। कंप्लीट है, चलिए आगे देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता की इधर लिख दिए हैं, थोड़ा छूट गया था। देखिए हड़प्पा सभ्यता की एक बड़ी विशेषता यहाँ की जल निकास प्रणाली भी थी। ठीक है, अगर हड़प्पा सभ्यता की एक विशेषता की बात बात करें, ठीक है, बहुत बड़ी विशेषता की बात करें तो यहाँ की जल निकास प्रणाली भी थी। बहुत ही एक तरह से हम कह सकते हैं तो यूनिक तरीका से, सुसज्जित तरीका से जो है यहाँ की जो है जल निकास प्रणाली बनाई गई थी। आगे हम पढ़ेंगे जो कैसी प्रणाली थी जल निकास प्रणाली इसकी। देखिए आगे देख लेते हैं पहले, कह रहा है हड़प्पा सभ्यता की सड़कों को ग्रिड पद्धति, ग्रिड पद्धति हम बोलेंगे जो जाली नुमा सड़क जो है बनाया जाता था। हड़प्पा सभ्यता में जो भी सड़क बनाया जाता था वो ग्रिड पद्धति पे ही बनाया जाता था, ठीक है। तथा वहाँ की सड़कें सीधी होती थी। हड़प्पा सभ्यता की जो भी सड़कें होती थी पूरा जो है 90 डिग्री के कोण जो है एक तरह से समकोण टाइप का जो है बना हुआ होता था, ठीक है, जो एक दूसरे को समकोण पर करती थी। किस पे? समकोण पे करती थी। कंप्लीट है। चलिए इसका भी आप लोग जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने बुक में जो है यानी कि अपने कॉपी में जो है नोट कीजिए और याद कीजिए। चलिए आगे हम देख लेते हैं। आगे है इसी में harppa sbhyta, harppa sbhyta की नालियां ईंट पत्थरों से बनाई जाती थी। यानी कि हड़प्पा सभ्यता को जो नाली था ना वो ईंट पत्थर से बनाया जाता था। किससे? ईंट पत्थर से बनाया जाता था तथा अंदर से प्लास्टर भी किया जाता था। देख रहे हैं जो क्या होता था, पहले तो ईंट पत्थर से बनाता था, उसके बाद जो है अंदर से भी प्लास्टर करता था। जब अंदर से प्लास्टर करता होगा तो बाहर से तो करबे करता होगा ना। चले देख लेते हैं। नालियों को ऊपर से ढक भी दिया जाता था। नाली को क्या करता था, ऊपर से पूरा ढक देता था तथा उसे चूने तथा जिप्सम से रंगा भी जाता था। क्या करता था, जो नाला को जो है ढक के, ठीक है, उस पर जो है चूना हो या फिर जिप्सम हो, इसे जो है पुताई कर दिया जाता था। कंप्लीट है। चलिए आगे देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता की दरवाजे तथा खिड़की पीछे की ओर खुलती थी, ठीक है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का जो दरवाजा था या फिर खिड़की बोले तो ये दोनों जो है पीछे की ओर खिलते खुलती थी। अभी क्या होता है, अभी जो अपना लोग जो घर बनाते हैं तो आगे की ओर खिड़की खुलती है, लेकिन हड़प्पा सभ्यता में पीछे की ओर खुलती थी। कैसे? पीछे की ओर। तो आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे है मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार मिले हैं। स्नानागार बोले तो स्नान घर, जिसको अपना लोग बाथरूम बोलते हैं, बाथरूम जो नहाने वहाने वाला घर होता है, ठीक है। देखिए तो मोहनजोदड़ो में विशाल जो है स्नानागार, यानी विशाल मतलब बहुत बड़ा स्नान घर मिले हैं। इससे क्या पता चलता है, इससे पता चलता है हड़प्पावासी स्नान करने के लिए स्नान घर का उपयोग करते थे। क्योंकि स्नान घर मिला है तो उसमें नुकाने के लिए या फिर बैठने के लिए, सोने के लिए थोड़ा स्नान घर बनाया होगा, स्नान करने के लिए बनाया होगा, ठीक है। तो इससे क्या पता चलता है जो हड़प्पा वासी जो है स्नान करने के लिए स्नान घर का भी उपयोग करते थे। कंप्लीट है। चलिए आगे देखते हैं। आगे जो है हड़प्पा सभ्यता की खोज के महत्वपूर्ण स्रोत मुहर, ठीक है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता की खोज के जो है महत्वपूर्ण स्रोत जो है मोहर, जो है मोहर जिसको मुहर बोलते हैं, वो क्या है से देखते हैं। कह सेलखड़ी पत्थर से यह मोहर बनाई गई थी, यानी कि हड़प्पा सभ्यता के महत्वपूर्ण खोज में से एक मुहर जो है किससे बनाई जाती थी, सेलखड़ी पत्थर से बनाई जाती थी। किससे? सेलखड़ी पत्थर से बनाई जाती थी। चलिए आगे देख लेते हैं।
मोहर पर जानवरों का चित्र होता था। क्या होता था? मोहर पर जानवरों का चित्र होता था। ठीक है, आगे देखते हैं। करा इन मोहरों पर कुछ ऐसे लिपि का प्रयोग किया गया, किया गया है जिन्हें अभी तक कोई समझ नहीं पाया है। यानी कि जो हड़प्पा सभ्यता में जो मोहर मिला है ना, उस पर ऐसी लिपि का प्रयोग किया गया है जिसको अभी तक जो है कोई विद्वान जो है पढ़ नहीं पाया है। तो इससे अगर मान लीजिए जो, जो मोहर पे क्या लिखा गया है अगर वो पता चल जाए तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जो है और अधिक जानकारी हमको मिल सकती है ना। तो चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग लीजिए। आगे हम फिर से बात कर लेते हैं इसी क्लास में। आगे देखिए, आगे है आप लोगों का क्या है ये, हाँ, हड़प्पा सभ्यता की खोज की कहानी। आई मीन जो है हड़प्पा सभ्यता जो है कैसे मिला, हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है किस प्रकार होती है, कहाँ से शुरू होता है, उस पे जो है जानकारी प्राप्त करेंगे। यहाँ पे देखिए कह रहा है हड़प्पा सभ्यता के शहर जब नष्ट हो गए तो लोग धीरे धीरे इस सभ्यता को भूलने लगे। यानी कि हड़प्पा सभ्यता के जो शहर था वो जब पूरा पूरा समाप्त हो गया, नष्ट हो गया, तो लोग जो है धीरे धीरे इस सभ्यता को क्या हो गया, भूलने लगे। लोग जो है धीरे धीरे भूलने लगे। और जब लोग इस क्षेत्र में कई सौ साल के बाद रहने आए तो खुदाई तथा खुदाई तथा मिट्टी के कटाव के कारण रोज रोज कुछ चीज़ें उन लोगों को मिलता मिलता ही रहता था। यानी कि क्या हुआ, जो हड़प्पा सभ्यता जैसे ही समाप्त हो जाता है, ठीक है, लोग जो है धीरे धीरे हड़प्पा सभ्यता को भूलने लगे। और कई साल के बाद, कई साल मतलब कई सौ साल के बाद, ठीक है, जब लोग फिर से वहाँ पे रहने गए तो खुदाई के दौरान या फिर जो नदी का जो कटाव होता था, ठीक है, मिट्टी का जो कटाव होता था, उसके दौरान जो है वहाँ के लोग को जो है कुछ ना कुछ जो है नया नया चीज़ जो है मिलते रहता था, जो अजूबा रहता था एक तरह से, ठीक है। तो क्या हुआ सो देखिए आगे फिर से रहता था। अब वहाँ के लोगों ने इस अपरिचित वस्तु के बारे में जानने की जिज्ञासा जाहिर की। चूँकि अपरिचित वस्तु था, कुछ अजूबा चीज़ मिल रहा था, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का वस्तु था, मिल रहा था, तो वहाँ के लोग जो है कुछ उनके मन में जो है कुछ जिज्ञासा जो है जाहिर हुआ, जो आखिर ये वस्तु जो है कौन से काल का है, कौन से युग का है, ठीक है, कौन से सभ्यता का है, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करे, ठीक है, जाहिर की तभी हड़प्पा की खुदाई हुई और तब जाके जो है हड़प्पा की खुदाई हुई। कंप्लीट है। चलिए, तो ये था आप लोगों का हड़प्पा सभ्यता की खोज की कहानी। छोटी सी कहानी थी लेकिन बढ़िया थी। चलिए आगे देखते हैं। आगे का रहा है जो यहाँ मिले आभूषण तथा औजार से भी पता चलता है कि यहाँ पर कोई सभ्यता थी।
यानी कि हड़प्पा में जो आभूषण मिले हैं और जो भी औजार मिले हैं उससे भी पता चलता है जो हड़प्पा में जो है कोई सभ्यता पहले से मौजूद था। कंप्लीट है। तो चलिए इसका भी आप लोग जो है स्क्रीनशॉट लीजिए और ये क्लास भी लगभग में ख़त्म होगा। आगे है थोड़ा सा और देख लेते हैं थोड़ा आगे क्या है। आगे है कनिंघम, ठीक है। कनिंघम जो है ये व्यक्ति का नाम है, आप लोग जो है ज़्यादा सोचिएगा नहीं। देखिए कनिंघम कौन था। कनिंघम भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के पहले डायरेक्टर जनरल थे। पुरातात्विक सर्वेक्षण के, पुरातात्विक के मतलब होता है जो एक तरह से हम कहें तो जो खुदाई उदाई करने वाला जो लोग होते हैं उसी को पुरातात्विक कहा जाता है, पुरातात्विक। चलिए देख लेते हैं, कनिंघम जो है भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के पहले डायरेक्टर जनरल थे। क्या थे? पहले डायरेक्टर जनरल थे। किसका? पुरातात्विक सर्वेक्षण के। चलिए, जिन्होंने उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में पुरातात्विक अध्ययन शुरू किया जो हड़प्पा से संबंधित था। यानी कि उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में जो है पुरातात्विक अध्ययन शुरू किया कौन? कनिंघम, ठीक है। किससे संबंधित था? हड़प्पा सभ्यता से संबंधित था। कंप्लीट है। चलिए आगे देख लेते हैं आगे क्या कर रहा है। एक अंग्रेज ने कनिंघम को एक हड़प्पाई मोहर दी थी, ठीक है। यानी कि एक अंग्रेज व्यक्ति था वो जो है कनिंघम को जो है हड़प्पाई मोहर दिया था, लेकिन कनिंघम मोहर पर लिखे बा-, बातों को समझने में असफल रहे, ठीक है। क्योंकि मोहर पे जो है कुछ लिखा हुआ था तो हड़प्पा वाला लिपि में लिखा हुआ था, तो कनिंघम को ज़्यादा समझ में नहीं आया और कनिंघम जो है हड़प्पा सभ्यता को समझने में असफल रहे। कंप्लीट है। चलिए आगे देख लेते हैं। कनिंघम हड़प्पा के महत्व को समझने में असफल रहे, तो इस प्रकार जो है कनिंघम जो है हड़प्पा के महत्व को समझने में असफल रहे। तो आज का जो आपका क्लास था यहीं पर होता है समाप्त। आप लोग जो है पार्ट थ्री वीडियो का इंतजार कीजिए और पार्ट थ्री में हम कोशिश करेंगे जो आपका चैप्टर जो है पूरा ईंटे मन की अस्थियां जो है समाप्त हो जाए। कंप्लीट है। तो आप लोग जो है फर्स्ट वीडियो को जरूर देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके हम लिंक दे देंगे। तो इसी के साथ अपने क्लास को देते हैं विराम। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। Thank you.